आरजेस्टेबल एकसल दिया गया है वही और संगल एक्टिंग पावर रोलाइक और पावर के साथ डॉलर्लिक और पावर डिये गया है वह चार सलेंडर इंजन के साथ थेक्र है4,887 CC का इसमें इंजन लगा गया 210 Nm के तोर्क 2000 RPM के साथ मिल जा अगया ट्रेक्टर है दो रिवर्स और आठ खॉर्वर्ट के साथ गेर बॉक्स अंको मिल जाता है कौन से में स्टाइब का गेर बॉक्स इसमें लगा गया दिल एक सीट ती गई है आप अपनी बजन के 2000 केजी की लिफ्ट क्यासिटी गाइस से मिल जातर यहाँ से आ आप लाइट का कनेक्शन ले सकते हैं पिंग प्रॉली के लिए ओप्षन दिये गए है अंधेरिये में काम करने के लिए लाइट मिल जाएगी घ्लो गैस माई नेम इच अनिल चक्रबर्ती अर गैस देख सकते हैं और वही पर सोनालका की बेजिंग और बलेक कलव की जाली के साथ ट्रेक्टर हमको दिखता है सिंगल फीस बॉनट के साथ आता है कीलोक सिस्टम के साथ दिया गया है और कंपनी हमको एक वंफर भी प्रवाइट कराती हो दें अरजेस टेवल एक्सल दिया गया है वही पर हमको साथ पचास सूला के अंगले फ्रेंट टेर मिल जाएंगे सिंगल फीस जो बॉनट दिया गया है अट्रेक्टिब हेड्लेंग्स सोनलका की बेजिंग साथ सो पचास आरेक्स सिकतर सीरिस का ट्रेक्टर है गया सिंगल लेट्टिंग पावर स्टीरिंग से प्रवाइट कराया जाता है किसी प्रकार का बंफर इथा से आप अटेजमेंट कर सकते हैं लोड़र डोज़र जैसे इंप्लिमेंट आप सब्सक्राइब का अप्सक्राइब行 सब्सभाइब कराती है 4,047 cc के इंजन लगाया गया है और कंपनी क्लेम करती है 210 नीटन का एन एम टॉर्क जनरेट करता है अपनी केटिगीरी में वाटर कूल इंजन दिया गया है बहुत कंपनी का हम को पंप मिल जाएगे दिख सकते हैं 4 सलेंडर इंजन है इंजन बहुत भारी भर कम दिया गया है किसी प्रकार का आप इससे हैवी ड्यूटी काम आसानी से कर सकते हैं 55 से 60 लीटर का इसमें डीजल टैंक मिल जाएगा यहां से आप ओन आफ कर सकते हैं डीजल को हमको टूल बॉक्स मिल जाएगा इस सारा का सारा प्रोसेस दिया गया है टैक्टर में चढ़ने के लिए आसानी से फुरिष्ट अब दिया गया है उर्गाई से से बड़े 1688 के बड़े टैर दिये गया है सकंदर सीरीज का टैक्टर की लॉक्स सिस्टम के साथ हमको डीजल टैंक मिल जाएगा वैसे इसके हम लेफ्ट साइट की बाद करते है बड़ा सा साइलेंसर दिख जाएगा सोनाल का डी आई आरेक 750 की बैजिंग दिख जाएगी हाइट्रोलिक और पावर स्टेरिंग के लिए पंप दिये गया है वही पर हमको ओयल फिल्टर दिख जाएगा इंजिन ओयल फिल्टर दिया गया है 750 सूला की बड़ी टेर दिये गया है यहां से आप लोड़ा डोजर अटेच्मेंट कर सकते हैं धाई किलोबाट की इंजिन स्टार्डर मोटर दी गई है बड़ा इंजिन दिया गया है चार्सलेंडर इंजिन के साथ पचकन सीरीज का ट्रेक्टर है 210 नूटर एन एम टॉर्क 2000 आर्पीम के साथ मिल जाएगे सिकंदर सीरीज का ट्रेक्टर है और और पेर रेसिंग देखने के लिए मिल जाएगी सारे के सारे फीचर्स सुला नठास के बड़े टेर न्यू पैटर्न की इसमें हमको स्टाइड इंटीकेटर मिल जाएगे कॉल में इस रिक की बेर्जिंग के साथ बड़ी सी सपोर्ट दी गए हैं देख सकते हैंगा इस फैंडर में मजबूत फैंडर दिये गए हैं इसके हम पिछले हिस्ते की बात कर ले थे टेक्टर का पिछले हिस्ते देख सकते हैंगा इसको इस प्रकार दिखता है शाइड इंटीकेटर रिवर्स पीटियो की बेर्जिंग के साथ दिया गया है हैबी लिप्ट मिल जाएगी हमको 2000 केजी की लिप्ट कैपसिटी काईस इसमें मिल जाती है और डाबर पट्टी बहुत मजबूत दी गई है लिंकेज देख सकते हैं आप अपने काम के अनुसार से अरजेस्ट कर सकते हैं वैसी निव फीचर्स आया है इसको उपन करके अरजेस्टमेंट कर सकते हैं दोई साइड अरजेस्टमेंट दी गई हैं देख सकते हैं, इस सैड भी, इस सैड भी, सुगर केन का काम आप आसानी से कर सकते हैं, हैवी डूटी हिच दिया गया है, फीचर्ज बाली हमको टॉपरीन मिल जाएगी, देख सकते हैं, और स्वाप मिट्टी, कड़क मिट्टी के हिसाब से आप इसमें अर्जेस्टमेंट कर सकते हैं, गईश टिपिंग ट्रॉली के लिए ओप्सन दिये गया है, लोड़ा डोजर जैसे इंप्लिमेंट आप इसमें खसा सकते हैं, और पल्टी पिलावू बगएरा जैसी बड़ी चीजे इसमें आप इस्तिमाल कर सकते हैं, टिपिंग ट्रॉली बाले ओप्सन दिये गया है, इसका कंट्रोलर वो दिया गया है, गैसे 55 HP का टेक्टर है और इसमें 46 HP की पीटो पार मिल जाती है, जैसे आप 6.5 छे फुट का रोटर बेटर और भसा मसीन इसमें आसानी से उप्रेट कर सकते हैं, हेच अपने फाइदिक अनुसार अर्जेश्मेंट कर सकते हैं, गैसे वो बुल गयर रेडक्शन तक्निक का इस्तिमाल किया गया है, जो प्राण उपीनियन कुछ रक्षत रखता है, लाइट रेप्लेक्टर और दो लीडर का बाटा लोल्डर, यहां से आप लाइट का कनेक्शन ले सकते हैं, देख सकते हैं, सीट अपने हिज़ाब से अरजेस्टमेंट कर सकते हैं, गैस इसमें 26-35 का बेकट टॉर्प मिल जाएगा, 210 एन एम का टॉर्प और 26-35 का बेकट टॉर्प कमश्टियों को प्रवाइट कराती हैं इस ट्रेक्टर में, बहुत मस्ट, हैबी ड्यूटी और होड दिया गया है, देख सकते हैं, अंधेरे में काम करने के लिए लाइट में जाएगी, नंबर प्रे लगाने के लिए, शाइड इंटिकेटर, नीला और बलेक का कॉंबिनेशन दिया गया है, सारे के सारे, और मजबूती दी गई है, देख सकते हैं, जो अटेच करती है, दो इफैंडरों को, और मजबूती को बढ़ा देती है, कैसा हम प्रेक्टर के फोड़ी से उपर चलके बात कर लेते हैं, क्या कैसे फीचर्स दिये गया है, चड़ने के लिए फोड़ी स्टॉप दिया गया है, और सांदार सी बैजिंग के साथ एक पकड़ दी गई है, आप आचानी से इस पे चड़ सकते हैं, बड़े इसे फैंडर दिये गया है, लो हाई में गेर बॉक्स है, दो रिवर्स और आठ फॉर्वर्ट के साथ गेर बॉक्स हमको मिल जाता है, कौन्स में श्टाइब का गेर बॉक्स इसमें लगा गया है, वैस डूल प्लिश में टेक्टर है, और अठारा सो आर्पीम दिये गया है टेक्टर में, छोटा पावर श्टेरिंग दिया गया है, देख सकते हैं, पावर श्टेरिंग दिया गया है, गैस इसमें दी लेक्स सीट दी गई है, आप अपने बजन के अनुसार और आगे पीछे अर्जेस्टमेंट कर सकते हैं, सोनलके के बेजिंग, वाइस बहुत solid seat इसमें provide कराई जाती है और 540 इरबर्स या 1000 RPM बाली PTO इसमें आप ले सकते हैं brick लगपा option दिया गया है platform लगभग लगभग support दिया गया है इसकी right side view की बात करते हैं तो इसको आप purchase कर सकते हैं wrap and wrap gearbox दिया गया है और वेस्टी ब्रेक कंप्रियां को sweat कराती है इसमें वेर रेसिंग मिल जाएगी इसका instrument cluster देख सकते हैं जो दिया है 1800 RPM पर 540 शक्तर मिल जाएगी जो heavy duty काम इसमें आप आसानी से कर सकते हैं diesel tank दिया गया है temperature, battery, apartheid fire control, hand racing दी गई है टेक्टर की length देख सकते हैं length लंबाई 55-60 liter का heat tank capacity दी गई ही key lock system के साथ गयाज जो इसका instrument cluster है बहुत ही प्यारा दिया गया है गयाज इसकी name checklist देख सकते हैं सारे की सारे रहते हैं अब अपने SFC भी देख सकते हैं इसमें पैस टेक्टर के हमने सारे की सारे फीचर्स बताई अगर आप टेक्टर लेना चाहते हैं तो company में आकर budget कीजिए आप टेक्टर को चला कर देखे तो guys वीडियो के ही पर स्वाप्त करते हैं अगर आप चैनल पर नए है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब कर लिजिए वीडियो के ही पर साब्त करते हैं जय जवान जय किसान